राजेंद्रपुर नाम का एक गाँव शहर के बहुत करीब था। उस गाँव के सभी लोग गरीबी को अनुभव कर रहे थे। उस गाँव के सभी लोग खेती पर ही आधारित जीवन बिताते थे, पर फ़सल ठीक से नहीं उगती थी। खेती से सभी को नुकसान ही हुआ करता था। उसी गाँव में रहने वाली श्यामला नाम की एक औरत एक दिन अपने पति किरण से कहती है, सुनिए जी, इस बार भी अपनी फ़सल से हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लगता है इस बार भी कर्ज उठाने पड़ेंगे। श्यामला, मुझे और कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। इस भूख को बर्दाश्त करना मुश्किल है। यहाँ से शहर पास में ही है। मैं शहर जाकर भीख मांगा करूँगा। शहर में बहुत धनवान लोग रहते हैं। उनकी भीख से हम कुछ न कुछ तो पैसे बना ही पाएँगे। वो पैसे भले कम ही हो, पर उससे हम अपनी भूख मिटा पाएँगे। एक समय की रोटी खाकर हमारे लिए अभी इतना ही काफ़ी है। ऐसा सोचकर अगले ही सुबह किरण एक पोटली लेकर शहर में भीख मांगने निकल पड़ा। पर भीख मांगने निकले हुए किरण को उस दिन कुछ भी नहीं मिला। इस तरह जब किरण वापस लौट रहा था तो उसने देखा कि वहाँ के धनवान लोग कूड़ेदान में कूड़ा डाल रहे थे। वे वहाँ आकर कूड़ा फेंककर जा रहे थे। उनके जाने के बाद किरण वहाँ गया और उन पोटलियों में से खाना निकालकर परोसकर खाने लगा। वो वही कूड़ेदान के पास बैठा खा रहा था। इस तरह सुबह से लेकर शाम तक किरण वहीं बैठा रहा। इस तरह उस दिन सुबह से लेकर शाम तक कई लोग आए और अपना कूड़ा फेंक कर चले गए। उनमें से किरण ने बहुत सारा खाना अपने लिए इकट्ठा किया। उन चुनकर रखे हुए खाने को वो घर ले गया। श्यामला श्यामला, तुमने देखा? आज तक हमने ऐसी कोई चीज़ नहीं खाई होगी, वो मिली है। आज तक हमने इतना खाना नहीं खाया होगा जितना मैं आज ले आया हूँ। ऐसा कहकर वे दोनों खाने के लिए बैठ गए। तब श्यामला ने कहा, ये सच में बहुत स्वादिष्ट था। खाने का स्वाद इतना बढ़िया था जैसे ये धनवान लोगों के लिए ही बना हो। ये आपको किसने दिया? क्या आपके किसी दोस्त ने आपको दिया है या आपने खुद ही कहीं से लाया है? नहीं श्यामला, किसी ने नहीं दिया। वैसे भी हम जैसे गरीब को ऐसा खाना भला कौन देगा? और रही बात मेरी, अगर मैं पूरा महीना भी कहीं काम कर लूँ तब भी इतना स्वादिष्ट और इतना बढ़िया खाना मैं शायद नहीं ला पाऊँगा। इतना महँगा खाना शायद हम बहुत मेहनत करने के बाद भी नहीं पा सकते थे। वो सब तो मैं समझती हूँ। पहले ये बताइए कि आप ये खाना लेकर कहाँ से आए? वो, मैं आज सुबह शहर भीख मांगने के लिए गया था ना, पर वहाँ पे किसी ने एक रुपया तो क्या कुछ खाने के लिए भी नहीं दिया। बहुत भूख लगने के कारण मैं एक धनवान लोगों के घर के पास कूड़ेदान के पास बैठा था। मैंने देखा वहाँ पर एक औरत आई और उसने कूड़ा फेंका। उन्होंने शायद ये सोचकर फेंका होगा कि खाना खराब हो चुका है, पर उसमें बचा हुआ खाना ही ज़्यादा था।
इस तरह सुबह से शाम तक मैं वहीं बैठा रहा। कई लोग वहाँ पर आए, कूड़ा फेंक कर चले गए। उनके जाने के बाद मैंने चुन चुनकर अपने काम में आने वाली कुछ वस्तुएं और आहार इकट्ठा की और उन सबको लेकर यहाँ आया। वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी ऐसी चीजें फेंकी थी जो काम में आ सकती थी। क्या आप सच कह रहे हो? वहाँ इतनी अच्छी चीजें मिलती है? तो आप अकेले क्यों? कल मैं भी आपके साथ चलती हूँ। हम दोनों ही चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर अपने काम में आने वाली चीजें क्या-क्या मिलती है। ऐसा कहकर किरण के साथ जाने के लिए श्यामला भी तैयार हो जाती है। इस तरह दोनों पति पत्नी हर सुबह शहर जाते और वहाँ पर फेंके हुए कूड़े में उनके काम में आने वाली कुछ वस्तुएं और आहार इकट्ठा कर घर ले आते। इस तरह हर रोज मिलने वाले आहार को घर ले आते और खाया करते थे। इस तरह गांव में एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे करते हुए इन दोनों के काम के बारे में सभी को पता चल गया। एक दिन गांव वाले किरण के पास आए। आप पता नहीं क्या ऐसा काम कर रहे हो, लेकिन जितना एक दिन के लिए काफी हो उससे ज्यादा ही कमा रहे हो। अगर आप क्या कर रहे हो ये गांव वालों को बता दो तो यहाँ पर ऐसे कई लोग हैं जिनको जरूरत है। गांव वालों के इस तरह पूछने पर किरण ने सारी बात उन्हें बता दी। उससे सच्चाई जानने के बाद गांव वाले बहुत खुश हुए। आपने भला काम किया है, इतने समय से भूखे रह रहे गांव वालों के लिए तुमने बहुत मदद की है। ऐसा कहकर वे सभी कूड़ेदान के पास पहुंच जाते हैं। उस कूड़े में खाना चुनकर वहां पर खाने लगते हैं। इस तरह कूड़ेदान के पास लोगों की भीड़ देखकर प्रवीण नाम का एक आदमी उनके पास आया। ये हमारे कूड़े डालने की जगह है, आप जैसे लोग यहाँ आया करोगे तो यहाँ पर रोग फैल सकते हैं। ऐसे प्रवीण ने कहा। सुनिए, अगर हम यहाँ पर रहेंगे तो आपको बीमारी हो भी सकती है और नहीं भी, पर हमें सिवाय यहाँ के और कहीं खाना नहीं मिलेगा। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे। ऐसा कहकर जबरदस्ती उन्हें वहां से हटा देता है। मैंने जब अच्छे से तुम्हें कहा ये सोचकर कि गरीब लोग हो तो तुम मानते नहीं। ऐसा कहकर उन सभी लोगों को वहां से हकाल देता है। उस दिन से श्यामला और किरण के फिर से दुख भरे दिन वापस आए। एक दिन आधी रात में राहुल नाम का एक आदमी सड़क पर अकेला चल रहा था। लगता है आज मेरा उस कामिनी चुड़ैल के हाथों बलि चढ़ना निश्चित है। आज ही मेरी ट्रेन भी लेट होनी थी। उस कामिनी चुड़ैल के चलते सभी गांव वाले घबराकर शाम के बाद बाहर नहीं निकलते। आज कुछ न कुछ कर मुझे उससे नजर चुराकर भागना होगा। अगर मैं थोड़ी अपनी तेजी बढ़ाऊं तो आधे घंटे में घर पहुंच जाऊंगा। ऐसा वो सोच ही रहा था कि उसे पीछे से बाइक के आने की आवाज आई। वो बाइक सीधे राहुल के पास आकर खड़ी हो गई।
मैं राजू हूँ, तुम्हें मुझसे डरने की कोई जरूरत नहीं। दूसरे गांव से लौटते लौटते मुझे देर हो गई। मैं भी घबराते हुए ही घर जा रहा था। अब तुम मिले हो तो दोनों को एक दूसरे का सहारा होगा। फिर दोनों बाइक पे बैठे बात करते हुए वहां से चले गए। तब राहुल ने कहा, आपका बहुत धन्यवाद। मैं पिछले तीन साल से शहर पढ़ाई के लिए गया था, बस अभी लौट रहा हूँ। पर पिछले चार सालों में मैंने कामिनी चुड़ैल की कोई खबर नहीं सुनी। भले ही उसकी हरकतें कम हुई हो, पर गांव वालों में अभी भी उसकी दहशत फैली हुई है। हाँ बिल्कुल, अपने गांव के पंडित जी को भी उस चुड़ैल ने बड़ी निर्ममता से मारा। हाँ, उस चुड़ैल ने पंडित जी को पांच दिनों तक अपने पास रखा और बड़ी ही बेरहमी से उन्हें तड़पा तड़पा कर मारा है। जिस दिन से ये बात पता चली है तब से सभी गांव वालों ने खुद को अंदर कैद कर रखा है। सुना है उसके बाद चुड़ैल सड़क पर घूमती हुई जोर से चिल्लाती रोती हुई सुनाई दी। कुछ लोग कहते हैं कि वो इंतजार कर कर अब गांव छोड़कर चली गई होगी और कुछ लोगों का कहना है वो मर्द की तलाश में है और कुछ कहते हैं कि काम वासना पूरी करने के लिए वो दूसरे गांव चली गई है। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि वो किसी को दिखाई दी और कुछ कहते हैं कि मरे हुए लोगों के साथ दिखाई दी और तो कुछ लोगों का ये भी कहना है कि मरे हुए लोगों के साथ अपनी काम वासना पूरी करती है। चाहे कोई कुछ भी कह ले, आसपास के सभी गांव वाले अंधेरा होते ही घर के बाहर जाने में आज भी घबराते हैं। उस चुड़ैल से जान बचाकर जाने का कोई और रास्ता भी नहीं। ऐसे वो कहने लगा। इतने में वे दोनों गांव पहुंच गए। राहुल पिछले तीन सालों में शहर में अंधविश्वास के बारे में ही पढ़ाई कर रहा था ताकि वो लोगों को आगे बढ़ने में मदद कर सके। सुबह होते ही राहुल ने मन ही मन कहा, मैं इस तरह इसी विषय पर पढ़ने के बाद भी घर पर घबराकर क्यों बैठा हूँ? मुझे जाकर कामिनी के बारे में पता करना होगा। ऐसा सोचकर वो घर से बाहर उस कामिनी चुड़ैल के बारे में पता करने निकला। सबसे पहले वो अमर नाम के एक बूढ़े इंसान से मिला। दादाजी, मैं काम वासना रखने वाली उस कामिनी चुड़ैल के बारे में कुछ जानना चाहता हूँ। आप उस चुड़ैल के बारे में जो भी जानते हैं मुझे बताइए। उस पर अमर दादाजी ने कहा, क्या कहा? उस कामिनी चुड़ैल के बारे में जानना चाहते हो? ये जानना तुम्हारे लिए खतरनाक हो सकता है, फिर भी तुम जानना चाहते हो तो सुनो। अब तक पिछले नौ सालों में उस कामिनी चुड़ैल के काम वासना की बलि पूरे छब्बीस आदमियों ने चुकाई है। उनमें आखिरी थे पंडित जी, जिन्हें बड़ी निर्ममता से मारने के बाद वो अब दिखाई नहीं दे रही। उन बलि चढ़े हुए में से मेरा बेटा भी एक है। मेरे बेटे की शादी तय होने पर हमारे घर में उत्साह का माहौल था। मेरा बेटा बहुत अच्छे से सज धज कर अपने होने वाली बीबी से मिलने जा रहा था। उसकी खूबसूरती से मोहित होकर उस कामिनी चुड़ैल ने पूरे गांव के सामने मेरे बेटे को अपने साथ ले गई। उसने न पेड़ देखा, न बिल, न जगह देखी। इतने सारे लोगों के मौजूदगी में भी मेरे बेटे को बड़े ही निर्ममता से अपनी काम वासना पूरी कर उसे मार डाला। इस तरह उसके इच्छाओं के लिए बलि देने वालों में से मेरा बेटा भी एक है। ऐसे और भी पच्चीस लोग हैं जिन्हें उसने अलग अलग तरीके से मारा है। किसको किस लिए पकड़ रही है कोई नहीं जानता। कभी कभी तो हाथ आए लोगों को भी छोड़ देती है और कभी कभी तो दूर से भी किसी को पकड़ कर लाती और सबके सामने हिंसक हो जाती। ये सारी बात जानने के बाद राहुल ने कहा, इसका मतलब उसके हर हत्या के पीछे कोई न कोई ठोस कारण होगा। अगर काम वासना ही उसकी वजह हो तो वो जो भी मिले उसे ले जा सकती थी ना। अगर वो वजह जाननी हो तो मरे हुए उन सभी लोगों के बारे में जानना होगा। ऐसा सोचकर वो जाने लगा।